रादे रादे जैशी किष्णा कैसे हैं भक्तों आप सब आई हो पच्चे ही होंगे मैं सिंगीता शर्मा भक्ती वजन रिया के चैनल में आप सभी का स्वावत करती हूँ तो भक्तों मैं विंदावन गई थी तो आप मैं महा से लड़्डू को पाल जी लाई हूँ आप उनके दर्शन कर लीजे लड़्डू को पाल जी इनके आप दर्शन कर लीजे तो भक्तों मैंने विंदावन से ही लिये तो मैं इनको विंदावन मंदिर अंदर ले गई थी बाके भीहारी मंदिर के अंदर तो मैंने इनकी महाँ प्राण पतिक्षा करा ली थी और हम मत्रा भी गए थे जहां इनकी जनम भूमी है महाँ पर भी लेके गई थी अब मैं इनको घर पे लिया आई हूँ तो अब इनका मैं कल पंचमर से इसनान कराऊंगी तब इनका सिंगार करूँगी तो भक्तो आप दर्शन कर लीजिए लट्डू गॉपाल जी के कितने सुंदर लट्डू गॉपाल जी है तो मेरा काफी दिन से मन था कि मैं बड़े लट्डू गॉपाल जी लाओं छोटे तो मेरे पास हैं एक लट्डू गॉपाल लाने का मनोर था काफी दिन से जाना ही नहीं हो रहा था तो अब लट्डू गॉपाल जी आगे हैं आप दर्शन कर लीजिए अच्छे से इनके तो भक्तो मैंने कुछ विंदावन से और भी शोपिंग करी है इनके लिए ज़्यादा कुछ तो खरीदा नहीं है ये ड्रेस महीं से खरीदी थी महाँ पर ज़्यादा ड्रेसे मेरे को मिली नहीं क्योंकि फिर ये मैंने तो फिर यहाँ पर आई हूँ जिनसे मैं ड्रेसे सिलवाती हूँ आंटी जी से तो उनको फोन किया है नाप दिया है फोन पर उनको बोला था तो मैंने उनसे ड्रेस बनवाई है अभी तो एकी ड्रेस बनी है इनकी तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ ड्रेस कैसी बनी है वापाल जी को थोड़ा साइड कर देते हैं और विंदा बन से शॉपिंग करी थी ज्यादा कुछ तो दें तो यह काफी अच्छे बाल है यह उपपर जुड़ा बनावा है करली बाल है तो मेरे को यह काफी सुंदर लगे तो मैंने इनके लगा के देखे थे तो काफी सुंदर बाल लग रहे थे यह बीच में जो होल होता है इनको काफी सुंदर बाल लगे थे मेरे को यह तो ब तो ये मूड़ गई है बासरी और एक मैंने यूगल सरकार के लिए लिए अपने ये बासरी मैं उनके लेके आई हूँ कपड़े वगएरा तो मैंने खरी देने क्योंकि मैं यहीं से बनवाती हूँ और बक्तोई एक मैंने इनके लिए ये मैंने इनके लिए कड़े लिए है काफी सुन्दर कड़े लग रहे थे स्टॉन लगे वे इसमें रैड कलर के एक मैंने ये लिए हैं वाइट कलर में मल्टी कलर है मतलब वाइट मोती मल्टी कलर एक ये लिए थे यह ले आइन के लिए यह मैंने दो तुलसी माला लिया तो यह रामा शामा माला है आप देख सकते हैं कि इतनी सुन्दर माला है है तो भक्त इनको मैं गंगा जल से इनको गंगा जल से चीटे देगे तब मेरे जबैंड यह वाली माला देंगे वैट वाली अब मैं पहना हुए यह माला ऐपने गले में और यह वाली मैं अपने जबैंड को दिएफ रशक इनकी हम दीब धूब दिखा के गंगाजल से थोड़ा चीटे दे के और फिर धूब दीब दिखा के यह माला लेके आई उनकी तो मैं यही से खरीदूंगी क्योंकि काफी बीड़ थी विंदावन में ज्यादा कुछ नहीं खरीदा हमने और बारिश भी काफी हो रही थी एक यह मुकूट लिया है मैंने यह जो ड्रेस पहनी होई है इसके साथ का मुकूट लिया था मैंने उनको सुबह फोन करा तो उन्होंने शाम तक बना दी थी यह ड्रेस क्योंकि लड़्डू गोपाल जी पे अभी एक ही ड्रेस है तब मैं इनको इसनान कराऊंगी तो यह पह वह मुकूट है काफिसं अब बनाया है वह मुकूट है जब लगए तो बहुती सुंदर लगएंगा वैसे इसननल लग रही है जो जी आहिसे मैंने शौन बनवाई है जब ड्रेस पेनांगी तो उपर से उडानी के लिए इनके लिये मैंने शौन बनवाली है तो आप देख सकते हैं कितनी सुन्दर शॉल बनाई है वेलवेट में और एक पेंटी भी बनाई है तो अभी धीरे धीरे ही बनेंगे जल ثलصी और जय हम यहां मेंडे होने क्योंकि जलूत की में और ठेट जाएँ जा है ने दो पहरा स्वयां करते हैं और षॉल कि एक स्वर्स घृइन ऩरे ही माइने ब्लाउंक इनके लिए हो च्छे लिए तो मैंने ढूसरे नित्तुंता। भक्तो दो ये मैंने एलिफैंट लिये हैं तो ये मेरे को अच्छे लग रहे थे तो मैंने लिये ये दो ये मिन्दा बंसी खरीदे हैं और एक ये मैंने माला रखने के लिए खरीदी है तो महाँ पर काफी अच्छे अच्छी मिल जाती हैं टंगी भी रहती हैं तो एक ये मैंने लिये तो भक्तो ये थी आज की वीडियो आपको कैसी लगी बताना कमेंड में तो ये मैंने विंदावन से थोड़ी शॉपिंग करी है अधिर आदे जैशी किशना अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सब्क्राइब करें और अपने सुझा कमेंड में दें